Welcome student, आप सभी का हार्दिक स्वागत है CCC WiFi study channel पर। और आप सभी के लिए CCC सितंबर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर रखे गए हैं। ठीक है, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस क्लास को कंप्लीट पूरा देख लेना, काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिलेंगे और सेम लगभग इसी टाइप से आपसे क्वेश्चन पूछे भी जाएंगे। तो यहाँ पर चैप्टर नंबर 6 से क्वेश्चन लिए गए हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, संदेश को एनकोड करने की उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं जिससे केवल अधिकृत उपयोगकर्ता ही संदेश को पढ़ सकता है। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे जो कि हमने यहाँ पे रखे हैं आप सभी के लिए, और ऐसे ही क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। तो बस क्वेश्चन को समझना है और आंसर करना है। ठीक है, ऑप्शन पहला है डिस्क्रिप्शन, एनक्रिप्शन, गोपनीयता या संदेश गोपनीयता। चलिए, संदेश को एनकोड करने की उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं जिससे केवल अधिकृत उपयोगकर्ता ही संदेश को पढ़ सकता है, बाकी कोई नहीं पढ़ सकता है। तो उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं एनक्रिप्शन करना। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? बी हो जाएगा। ठीक है, एनक्रिप्शन करना। अब नेक्स्ट है, निम्न में किस डिवाइस द्वारा कंप्यूटर में डेटा पैकेज भेजे जाते हैं? किस डिवाइस द्वारा कंप्यूटर में डेटा पैकेज भेजे जाते हैं? रिपीटर, हब, मॉडम या राउटर्स। तो यहां पर आपका डी ऑप्शन करेक्ट होगा, राउटर्स। अगला है, निम्न में कौन सा एक मानक नेटवर्क प्रोटोकॉल क्लाइंट और सर्वर के बीच फाइलों को हस्तांतरण करने के लिए किया जाता है? कौन सा एक मानक नेटवर्क प्रोटोकॉल क्लाइंट और सर्वर के बीच फाइलों को हस्तांतरण करने के लिए किया जाता है? SMTP, FTP, IP या HTTP। तो यहाँ पर बताइए राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ठीक है, यहाँ पर आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, FTP, file transfer protocol. कौन सा एक मानक प्रोटोकॉल क्लाइंट और सर्वर के बीच फाइलों को हस्तांतरण करने के लिए किया जाता है? तो FTP, file transfer protocol. अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैक एड्रेस कितने बिट का होता है? ठीक है, यहाँ पर आप आंसर करेंगे कितने बिट का होता है, 24, 32, 42 या 48 बिट का। तो बताइए आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर 4 का। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, 48 बिट का। ठीक है, नेक्स्ट है, यदि आप एक FTP programme का उपयोग कर रहे हैं तो आप इंटरनेट सर्वर से और इंटरनेट सर्वर पर फाइल्स ट्रांसफर कर रहे हैं, वेबसाइट डिजाइन कर रहे हैं, प्रोग्राम डेवलप कर रहे हैं या कोडिंग कर रहे हैं। यदि आप एक FTP programme का उपयोग कर रहे हैं तो आप क्या कर रहे हैं? ऑप्शन पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा में कौन सा सही होगा? आप लोग जल्दी से कमेंट में आंसर बताइए।
इसका मतलब इंटरनेट सर्वर से आप इंटरनेट सर्वर से और इंटरनेट सर्वर पर फाइल्स ट्रांसफर कर रहे हैं। ऑप्शन आपका पहला करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया, SSL द्वारा सुरक्षित SMTP कनेक्शनों को कहा जाता है। जो कनेक्शन SSL द्वारा सुरक्षित होते हैं उनको क्या कहा जाता है? SMTPS, SSMTP, SNMP या SSLM। तो यहाँ पर आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, SMTPS। ठीक है, यहाँ पे सिक्योर हो जाएगा SMTPS, option आपका फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। अब नेक्स्ट है VPN क्या है? तो यहाँ पर आपको आंसर करना है VPN क्या है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, virtual private network, virtual public network and virtual primary network अथवा नन ऑफ these, कोई भी नहीं। तो यहाँ पे बताइए राइट आंसर क्या होगा। और इस सभी के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इनको अच्छे से याद कर लेना। ठीक है, अभी और क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं, तो जल्द ही आपको मिलेंगे और भी क्वेश्चन जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे, यानी कि जो CCC सितंबर में पूछे जा सकते हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि एक बार आप लोग शेयर भी कर देना। ठीक है, शेयर कर दिया करो, लाइक भी किया करो, और जो भी बच्चे चैनल पर फर्स्ट टाइम है आप लोग जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें। ओके, तो VPN क्या है, यहाँ पर ऑप्शन पहला हो जाएगा virtual private network, first option आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट से जुड़े प्रत्येक कंप्यूटर में होना जरूरी है। क्या होना जरूरी है? पेंटियम प्रोसेसर एंड एंटीवायरस, या पासवर्ड प्रोटेक्शन या यूनिक IP address. ठीक है, तो यहाँ पे बताइए क्वेश्चन नंबर 8 का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी हो जाएगा, यूनिक IP address. एक IP address होना बहुत जरूरी है, इंटरनेट से जुड़े प्रत्येक कंप्यूटर में होना चाहिए एक unique IP address. Option number D correct होगा। अगला क्वेश्चन है, FTP मूल रूप से है क्या? प्रोटोकॉल, लैंग्वेज, वेब ब्राउजर या वेब पेज। आखिर FTP है क्या? प्रोटोकॉल है, लैंग्वेज है, वेब ब्राउजर है या कि वेब पेज है? तो देखो FTP क्या है, एक प्रकार का प्रोटोकॉल है, इसका पूरा नाम होता है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। ठीक है, तो ये मूल रूप से क्या है, एक प्रोटोकॉल है। ऑप्शन आपका पहला करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यूजर के कंप्यूटर से सर्वर पर फाइल ट्रांसफर करना कहलाता है। यानी कि यूजर, ठीक है, के कंप्यूटर से अगर सर्वर पर कोई भी फाइल ट्रांसफर होती है तो उसे क्या कहते हैं? डाउनलोडिंग, सीक्वेंसिंग, एक्सेसिंग या अपलोडिंग। चलो अब आंसर करो क्वेश्चन नंबर 10 का क्या हो जाएगा।
तो उसे क्या कहेंगे? अपलोडिंग कहेंगे। ओके, ऑप्शन डी हो जाएगा। यूजर के कंप्यूटर से अगर सर्वर पर फाइल ट्रांसफर होती है तो उसे अपलोडिंग कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। और ये सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, अच्छे से याद कर लेना, ठीक है। ऐसे उपकरण जो दो नेटवर्क को एक साथ जोड़ते हैं वह कहलाता है। ऐसे नेटवर्क जो दो उपकरण को एक साथ जोड़ते हैं उसे क्या कहते हैं? ब्रिज, रेक्टिफायर, हब या स्विच। तो क्या कहलाते हैं? ऑप्शन आपका फर्स्ट हो जाएगा, ब्रिज कहलाते हैं। पहला ऑप्शन आपका करेक्ट जवाब हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है, एक दूरस्थ मशीन से एक स्थानीय मशीन पर डेटा प्राप्त करने को कहा जाता है। क्वेश्चन को ध्यान से समझना और फिर आंसर करना, क्योंकि इसी प्रकार से इसी लैंग्वेज में लगभग आपको क्वेश्चन मिलेंगे। थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है क्वेश्चन समझने में। तो यहाँ पे समझ सकते हैं आप, एक दूरस्थ मशीन से यानी कि और एक स्थानीय मशीन पर डेटा प्राप्त करने को क्या कहते हैं? ब्राउजिंग, सर्चिंग, अपलोडिंग या डाउनलोडिंग। तो इसे कहते हैं डाउनलोडिंग। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट जवाब हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन डी हो जाएगा आपका राइट आंसर, डाउनलोडिंग। नेक्स्ट है, निम्न में से नेटवर्क की कौन सी श्रेणी का उपयोग दो शहरों या राज्यों या देशों जैसे बड़े भौगोलिक क्षेत्रों में कंप्यूटरों को आपस में जोड़ने के लिए किया जाता है? तो यहाँ पर क्या होगा? लैन, मैन, वैन या पैन। इसमें से कौन सा करेक्ट जवाब होगा? चलो जल्दी से आप लोग कमेंट में आंसर बोलो, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर हो जाएगा वैन, ठीक है। करेक्ट जवाब आपका क्या हो जाएगा? वैन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट से जोड़ने के लिए निम्न में से किस प्रकार कनेक्शन टेलीफोन लाइन का उपयोग करता है? किस प्रकार का कनेक्शन होगा यहाँ पर टेलीफोन लाइन का प्रयोग करता है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा इसका? केबल, सैटेलाइट, वायरलेस या डायल अप। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, डायल अप कनेक्शन, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट होगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया, निम्न में से एक वेब ब्राउजर नहीं है, कौन सा? सफारी, गूगल, नेटस्केप नेविगेटर या ओपेरा। इसमें से वेब ब्राउजर कौन सा नहीं है? ठीक है, यहाँ पे नेटस्केप है, नेटस्केप नेविगेटर। चलो अब आंसर करो, इसमें कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है यहाँ पर? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, गूगल आपका वेब ब्राउजर नहीं है, ठीक है। सफारी, नेटस्केप नेविगेटर, ओपेरा सभी के सभी क्या है? वेब ब्राउजर है, बट गूगल एक सर्च इंजन है, तो यहाँ पर ये वेब ब्राउजर नहीं है। अगर यहाँ पे गूगल क्रोम होता तो वेब ब्राउजर हो जाता, बट केवल गूगल अगर आता है तो गूगल जो होता है वो आपका एक सर्च इंजन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर वी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा।
और उम्मीद करता हूँ आप सभी को क्लास पसंद आई होगी। क्लास अगर अच्छी लगी हो तो उसको लाइक शेयर जरूर करना। जो भी बच्चे चैनल पर फर्स्ट टाइम है जरूर चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लेना ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको PDF मिल जाते हैं, तो वहाँ पर आपको इस क्लास का भी PDF मिल जाएगा। और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए आपको लिंक मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं या फिर सर्च कर सकते हैं CCC WiFi study, ठीक है। और किसी भी जानकारी के लिए आप मुझे मेल कर सकते हैं। और जो भी क्वेश्चन आपके टेस्ट पेपर में, यानी कि जब आप CCC का पेपर देने जाएंगे तो वहाँ पर जो भी क्वेश्चन आपको याद रहें, जो भी आप लिख लेना, तो आप एक कागज़ पर लिख करके मुझे ज़रूर मेल करना, ठीक है। तो मेरी मेल आईडी आप नोट कर सकते हैं। इस मेल आईडी पर आपको अपना पेपर ज़रूर सेंड करना होगा ताकि मैं और भी बच्चों को पढ़ा सकें। Okay, thanks for watching.